बच्चो अपने प्राय Π्राय कुर्स पूरा हो चुका है आज हम इसमे देख रहे हैं विद्रोही राज जो है अपना चेप्टर है उसमें जो प्रशनुक्तर हैं वो हम आपको बता रहे हैं जैसे कि पहुँ सारी स्ठाने में विद्रोही सिपाईयों उने नहीं समालने के लिए पुराने सासकों से क्यों आग रहे किया उसके लिए अंग्रेजी सरकार से विद्रो कर रहे थे उन्हें विद्रो ही सिपाही कहा गिया था इसके अंदर कर जब सबसे पहला कारण यह था कि जो सेनिकों ने बिगुल बजाये था वह चलबी वाले कार्थूश के कारण था जो हमने आपको बतायते पहले भी हमने अविकबार बता जुके जब यह चैप्टर बढ़ा रहे थी तब उसमें फिर कारीगर किशान सिपाई य सब मिलकर अंग्रेजों के विरोध गोर असंतोस व्यापता है जिसके कारण में विद्रो करने के लिए तैयार हो गया थी इस तरह से विसाल साधनों के स्वामी जो अंग्रेजों का सामना करने के लिए नेत्विस संगठन जोती आते देक आवस्यक्ता थी यादि वे एक करने के लिए रोध किया सम्राट भी हिचकिचा रहे थी लेकिन उसके बाद भी रोन सिवकार कर लिया था और कुछ चीजें ऐसी थी जो कि उससे वे अनभिग थे नेत्विस संगठन भी जो था उनका भी अनभाव नहीं था लेकिन कुछ लोग जैसे आ संगठित होने के कार करना है कि विद्रोही जो थे वह योजनाबद या समन्वित धंग से काम कर रहे थे कैसे तो जो समधित हमें साक्षे जो प्राप्त हुए है उत्हासकारों ने कहा भी है कि उस समय जो विद्रोही थे वह योजनाबद तरीके से जैसे कि एक जगे से दूसरी जगे जब संदे संदेश पहुंचा देते थे तो इसने नम देखें कि कार्तु से कि विद्रो हुआ था उसके अधिकाव मां विद्रोही जो सिपाही थे वे ततकाल राज़दानी की और भी प्रस्तान करने लगे थे जिससे की मुगल सब्राड जो था वे नेतरी समालने के आग्रह करना और उस संदेश वहाग थे जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक समझ चल लाने के लिए को सलता पूर्वक कर रहे थे और यह केवल विद्रोही की योजना ही बनाते थे और इसके विशय में बात करते थे मतलब उनका जो बात करने का तरीका होता था वह भी इस तरह से होता था कि वह सामने वाला उसे समझ जाए और जो विद्रों होती थे वे भी योजना सुरुज में सो नियोजित धंग से ही होती थी और रात को आयोजित की जाती थी रात को इसलिए कि जो रेजिमेंट जो जनानी थे वे सब एक जगए इखटे होकर उसपी चर्चा करते थे वारता लाप करते थे लेकिन अंग्रेजों को पता ना चले उनके भी कोड़ वर्ड होते थे जिससे की वे बात करते थे और इस तरह से वे युजनाबर तरीके से कारे करते थे फिर हम देखेंगे 1857 की घट्ट ग्रं को निधारत करने के धार्मिक मिश्वास की त्हट तक भूम का थी 18 अधार्मिक विश्वास जो एहम भूमी का इसलिए कहा सकता है क्यूंकि मेरट में अग्रेज अधिकारियों ने भार्वार्टी सेनिकों के जो चर्भी से ल रखना है मुच नहीं रखना पंजाबी हैं तो उनको बाल नहीं रखने दिया कटार नहीं रखने इस तरह से उनके धार्म को आहत कर रहे थे जिससे की कुछ अफवाहें भी उड़ा दी गई थी जिसके कारण जिल जैसे आटे में गाय और सुवर की चर्वी कचूरा मिला कर द प्लासिक लड़ा हैं सवसाथ पूरे भाद कर वापसी कबनों से इसरे से हिंदू-मुसल्म धार्मिक भावनाओं को समान रूप सो तेज़त करने का कारे किया था फिर हिंदू और मुसल्मान मिलकर मुलकर सम्राट बादों साख आशिवात प्राप्त किया जिससे की वे रोहियों ने वलका सत्रू फरंगी का सामना किया जिसमें की तीन फासा हिंदी उर्दू और फार्ची की अपील जारी थी फिर बहादूर साय के नाम से जारी घोश्टा पर जो है मुहम्मद और महावित दोनों की दुखाई देते थे जिसमें की जो भी आवान किया जाता थ हिंदू और मुसल्मान को किसी तरह से खाई पैदा ना हुए इसके लिए लोग अंग्रेजों द्वारा बनाए गई कोशिसों बावजूद भी फर्क यह दिखाई देता कि मतलब ऐसे उनकी भावना को ठेश न पूचे इस तरह से विकार करते थे थे फिर देगें कि विद् सब्सक्राइब लगों को सब्सक्राइब लोगों से मिलकर इसलिए लूटा ताकि पिछड़े गरीब लोगों उससे बदला ले सके और आम लोगों द्रोव में सामिल हो सके हैं फिर जन समान ने यह विश्वाज लाया कि संपूर बारत में इसाई करना चाहते हैं मतलब वे धर्मादरन कर रहे हैं जिससे कि लोग धर्मों जातिक भेदवा को बोलकर अपनी अस्मिता को बचाने के लिए ब्रिटिस आसन के व्रुद्वे लिखना है पढ़ना है और याद भी करना है